श्री राधे राधे। भक्तों, ध्यान का भी बहुत बड़ा महत्व होता है। अब ये समझो कि गोपियां सहज ही ध्यान करती थी भगवान का, और सहज ही आपस में एक दूसरे से कृष्ण के विषय में ही कहती सुनती जाती थी। उन्हीं की कथा बड़े भाव से एक दूसरे को कहती थी, सुनती थी, सुनाती थी। गोपी गीत में भागवत जी में नौवें श्लोक में इसीलिए गोपियों ने कहा था, तव कथामृतम तप्त जीवनम कविभिरीरितम कल्मषापम श्रवण मंगलम श्रीमदाततम भुवि गृणन्ति ते भूरिदा जना। श्रवण मंगलम, हे प्रभु आपकी कथा अर्थात भक्त भगवंत की चरित्र श्रवण मंगलम, श्रवण करने से ही मंगल कारक हो जाते हैं, सुनने से ही पूर्ण करने कर, कल्याण कर देते हैं। और इसी नवें श्लोक के बाद जो दसवां श्लोक गोपियां बोलती हैं, प्रहसितम प्रिय प्रेम वीक्षणम विहरणम चिते ध्यान मंगलम रहस्य संविदो या हृदय स्पृशः कुहक नो मन क्षोभयन्ति। इस श्लोक में गोपियां कहती हैं Dhyan Mangalam, आपका ध्यान करना परम मंगलकारी है, परम कल्याणकारी है। तो इस गोपी गीत में श्रवण मंगलम भी कहा गया और Dhyan Mangalam भी कहा गया। अर्थात भगवान के मंगलमय चरित्र श्रवण करना और भगवान का ध्यान करना दोनों ही मंगलमय है। तो हमें दोनों ही करना है, भगवान के चरित्र भी सुनना है और भगवान का ध्यान भी करना। नाम जप करना है, गुरु मंत्र जप करना है, नाम कीर्तन करना है। अपने इस जीवन को पूरा का पूरा ठाकुर जी के लिए अर्पित कर देना है। अब एक भक्त की जिज्ञासा है कि वो ध्यान कैसे करें। ध्यान के बहुत तरीके होते हैं भक्तों, मैं सबका पूरा विस्तृत वर्णन नहीं सुनाऊंगा। योग वालों का ध्यान अलग होता है, अष्टांग योग वालों का वो तो आसन, प्राणायाम, ध्यान धारणा। पहले तो वो कहते हैं कि चित्त शुद्धि के लिए ये सब करो। आखिर में उनका समाधि में ही पर्यवसान होता है। शुरू वो लोग यम से करते हैं, यम नियम आसन प्राणायाम धारण ध्यान ध्यान धारणा समाधि, लेकिन वो कठिन बहुत है। अष्टांग योग प्राणायाम बहुत करना पड़ता है। बाह्य प्राणायाम करके मन को शुद्ध करके प्राणायाम के द्वारा ध्यान योग मार्ग में, उसमें भी जिसको अच्छी तरह से प्राणायाम में पैठ हो, हर तरह का प्राणायाम कर लेता हो और बहुत प्रकार से चित्त शुद्धि कर चुका हो, खेचरी मुद्रा जिसके लिए बिल्कुल सरल हो, बिना खींचतान के कर लेता हो, उसके लिए योग मार्ग का ध्यान सरल होता है। किंतु मैं फिर भी कहूँगा कि सरस भक्ति मार्ग के ध्यान के जैसा नहीं होता, नीरसता इसमें कुछ रहती भक्तों, बहुत टाइम लगता है। सिद्ध पुरुषों का ध्यान ऐसा भी होता है कि उनको हर जगह भगवान श्री सीताराम श्री राधा कृष्ण ही दिखलाई पड़ते हैं। अपने नासिका के द्वारा ली जाने वाली श्वास छोड़ना लेना, इसी में ही उनको राधा कृष्ण का अपने शरीर में आना जाना आना जाना नासिका के द्वारा ऐसा अनुभव होता है। वृंदावन के रजकण में भी उनको राधा कृष्ण दिखते हैं। उनको तो पत्ते में भगवान दिखलाई पड़ते हैं, वृंदावन के पत्तों में, पक्षियों में, पशुओं में, जीव जंतुओं में। उनका ध्यान तो बहुत ही उच्च होता है। वैसा ध्यान ध्यान हर किसी का हो नहीं सकता। हवा चल रही हो उसमें कृष्ण की श्वास अनुभव होती है, बहते हुए पानी में भी। ये बड़े महान पुरुषों के ध्यान ऐसे होते हैं। वह एक जगह बैठे बैठे बता देते हैं कि वो संत उस जगह पर हैं।
टीकादास का चरित्र मैंने सुनाया आपको। टीकादास बता देते थे कि मेरा शिष्य कहाँ पहुँचा हुआ है, आ रहा है कि जा रहा है, किस जगह बैठा है। उन महापुरुषों के ध्यान की बड़ी शक्ति होती है। वो इतना सरल नहीं है कि थोड़े दिन में हम सिद्ध कर लें। भक्तों, ध्यान के लिए आहार शुद्धि बहुत जरूरी है। आहार शुद्धो सत्व शुद्धि, सत्व शुद्धो ध्रुव स्मृति। लेकिन जो व्यक्ति नशाबाज है, कुछ नशा करके ध्यान करता है और कहता है बहुत मस्ती आती है, वो मस्ती ध्यान की नहीं रहती, वो नशा की मस्ती रहती है। उसको नशा छोड़ना पड़ेगा, तब सात्विक ध्यान भगवान का लगेगा। नशा का परित्याग करना पड़ेगा। और किसी भाव से भी आप ध्यान कर सकते हैं। गोपियां तो प्रिया प्रीतम भाव से करती थी, लेकिन यशोदा मैया, कौशल्या मैया तो वात्सल्य भाव से ही करती थी। वशिष्ठ जी अपने शिष्य के भाव से ध्यान करते थे। करते नहीं थे, स्वतः होता था इन लोगों का ध्यान। हमको आपको तो करना पड़ता है, इनको स्वतः होता था, ध्यान करना नहीं पड़ता था। कहीं कहीं तो ऐसा चरित्र मिलता है कि गोपियां ध्यान अपना हटाने के लिए कोशिश करती थी कि हमको ध्यान ही लगा रहता है, घर का कुछ काम ही नहीं होता है, तो ध्यान हट जाए। तो बड़ी उच्च अवस्था है। किंतु हम लोग साधक हैं, तो जो गीता जी के आठवें अध्याय में भगवान ने कहा, तस्मात् सर्वेषु कालेषु माम अनुस्मर युद्धे च, हे अर्जुन लगातार मुझे याद करता रहो और युद्ध भी करता रहो। तात्पर्य भगवान को याद करते रहे, वो भी ध्यान है। जैसे हम अपने नाती पोते को, बच्चे को, पत्नी को, प्रिया को, प्रियतम को, पतिदेव को, घर के रिश्तेदार, नातेदार, दोस्त को, दुश्मन को याद करते रहते हैं। किसी से मरने का खतरा हो कि वो हमको मार देगा तो उसका बहुत ध्यान होता रहता। हम ध्यान करते नहीं, अपने आप ध्यान होता है कि उसने हमको चुनौती दिया है कि हम सरेआम गोली मारेंगे। अब उसका ध्यान आपको करना नहीं पड़ेगा, ध्यान होता रहता है। ऐसे मन का जहाँ पर अटकाव हो जाता है उस जगह अपने आप ध्यान होता है। अच्छा होगा तब भी ध्यान होगा, बुरा होगा तब भी ध्यान होगा। भगवान का तो बुरे भाव से ध्यान करके भी दुष्टों ने, राक्षसों ने मोक्ष प्राप्त कर लिया था। दुश्मन मान के भगवान को याद करते थे कि हमको छोड़ेगा नहीं, मार देगा वो।
कृष्ण इतना बलवान है कि उससे हम जीत नहीं पाएंगे। ऐसे दुष्टता के भाव से राक्षसों ने ध्यान करके भगवान की गति प्राप्त कर ली, धाम प्राप्त कर लिया। तो ध्यान का मतलब हुआ चित्त वृत्ति का निरोध और ध्यानम निर्विषयम मना, मन का निर्विषय हो जाना। एक ही विषय रह जाए जिसका ध्यान करना और सारे विषय भग जाएं मन से, वो ध्यान हो गया। ये भक्तों अनंत प्रकार हैं ध्यान के। और योगियों के ध्यान कैसे कैसे हुए हैं उन सब का विवरण मैं सुनाऊं तो बहुत विस्तार हो जाएगा। वो भगवान को ध्यान में बुला लेते हैं और भगवान आ जाते हैं, जैसे राम मंगल दास जी बुला लेते थे, मैंने सुनाया उनका चरित्र आपको। और ध्यान में बुला रहे हैं जिस प्रभु के स्वरूप को, देवी को, देवता को, संत महात्मा को, ऋषि मुनि को, वो आ जाते थे उनके सामने। ऐसी शक्ति थी उनके ध्यान की। अब उनके सम्मुख तो हम लोग बहुत छोटे हैं। यदि आपको ध्यान का रस प्राप्त करना, आनंद प्राप्त करना है तो भगवान से कोई एक रिश्ता जोड़ना पड़ेगा, और वो रिश्ता भी ऐसा हो जिसमें बहुत प्रियता हो। जैसे मैंने आपको सुनाया था, सुदर्शन सिंह चक्र जी ने कन्हैया को अपना छोटा भाई मान लिया था, कनु। देवी देवताओं की ओर पैर नहीं फैलाते थे, कनु की ओर पैर फैला लेते थे कि ये तो छोटा भाई है मेरा। ये इतना अपनापन भाव कितना शुद्ध था, शुद्ध पवित्र था कि राधा रानी जेठ मान के प्रणाम करती थी और राधा रानी को आशीर्वाद दिया था बरसाना में उन्होंने। राधा रानी ने वो पहाड़ पर दूर से ही दर्शन दे दिया था। आप कथा वो सुनेंगे, चक्र जी की चरितावली मैंने सुनाया। आपका रिश्ता भगवान से बहुत प्यार, बड़ा बड़ा सच्चा अपना का होना चाहिए, अपनत्व भरा हुआ, तो ध्यान आपको बहुत जल्दी लगने लग जाएगा। फिर प्राणायाम भी नहीं करना पड़ेगा। चित्त शुद्धि के लिए आपको नहीं कुछ करना पड़ेगा। हाँ, भोजन तो जरूर सात्विक ही करना आपको। आपको खेचरी मुद्रा भी नहीं करनी पड़ेगी। यदि प्रेम भरा हुआ रिश्ता आपको जोड़ लेंगे भगवान से। हाँ, पेट में गैस आदि न हो तो ध्यान में बाधा नहीं पड़ती है। आप गरिष्ठ भोजन खाएंगे, पेट में गैस होगा, आप शांति से बैठ नहीं पाएंगे। सबसे बढ़िया ब्रह्म मुहूर्त का ध्यान होता है। वैसे ध्यान हमेशा करना है, ब्रह्म मुहूर्त में ही केवल नहीं करना, हमेशा करना ध्यान।
ध्यान की प्रगाढ़ता आपसे नहीं बनती तो केवल याद करते रहो प्रभु को कि इस समय कहाँ प्रभु को क्या करना चाहिए, हम कौन सा चीज़ खिलाएं, कैसे बैठाएं, उनको घुमाने ले जाएं, स्नान कराएं, कपड़ा पहनाएं, विश्राम कराएं, चरण सेवा करें, हर हवा उनको करें। ठंड ठंड का टाइम है तो अच्छे अच्छे सुंदर रजाई गद्दे के हिसाब से उनकी सेवा करें, गर्मी दें, हीटर चलाएं, गर्मी का टाइम है तो एसी चलाएं। ये सब करने से मन भगवान में लग जाता है और भगवान का अनुभव होने लग जाता है और हमें भगवान की याद आती है। यदि आपके पास बाल कृष्ण हो, लड्डू गोपाल हो, बाल राम जी हो, तो हमारे प्रभु मंदिर में इस समय हैं। अब मन में भी ध्यान करते हैं, मंदिर में भी ध्यान करते हैं। उनके लिए हमको इस समय ऐसा भोग लाना चाहिए जो बड़ा दुर्लभ है। इस भगवान ने ऐसा संपन्नता दी है तो कीमती से कीमती सामान लाओ। नहीं संपन्नता है तो मानसिक ध्यान करो, मानसिक सेवा करो। आपके पास ठाकुर जी हैं तब तो आपको वस्तु भी लानी चाहिए। आपके ध्यान में, ध्यान का तात्पर्य मेरा यहाँ है प्रेम में। आपके प्रेम में शुद्धता, पवित्रता, श्रेष्ठता होगी तो आपकी दी गई वस्तु को भगवान ग्रहण करेंगे। गीता जी के नौवें अध्याय में ठाकुर जी ने कहा है, पत्रम पुष्पम फलम तोयम यो मे भक्त्या प्रयच्छति तदहम भक्तो पहृत मशनाम प्रयतात्मना। भगवान कहते हैं जो भक्ति पूर्वक देता है, भक्ति पूर्वक का तात्पर्य प्रेम पूर्वक, जो प्रेम पूर्वक मेरे लिए कोई भी भोग अर्पण करता है मैं उसको स्वीकार कर लेता हूँ। बस ध्यान रखना, सात्विक होना चाहिए वो वस्तु। भगवान ने तो पत्ती, फूल, जल, फल का नाम लिया है, तो सात्विक भोजन भगवान को प्रेम से खिलाओ, अपने हाथ से खिलाओ। लाला छोटा सा है तो अपने हाथ से ही खिलाना, उंगली से। आपको आपका भावना, आपकी भावना है चम्मच से, चम्मच से खिलाओ, लेकिन सबसे ज़्यादा है कि अच्छा कि अपने उंगली से, हाथ से लेकर चटाना है, खिलाना है, गोद में बैठाना है, दुलारना है, प्यार करना, झूला झुलाना। तो ये सेवामय ध्यान जो होता है उसमें एकाग्रता ज़्यादा होती है। और जिसमें सेवा नहीं हो, केवल दर्शन ही दर्शन है कि कृष्ण बैठे हैं सम्मुख या राम जी बैठे हैं सम्मुख, तो आपको आनंद तो मिलेगा, लेकिन उसमें आनंद ज़्यादा सेवा वाले में। भरत जी केवल पादुका का ध्यान करते हैं, और नित पूजत प्रभु पावरी प्रीति हृदय समात, मांग मांग आयस करत राजकाज बहुभांति। भरत जी सिंहासन पर राम जी की पादुका बैठाए हैं और सिंहासन के पादुका के बराबर नेत्र उनके ऐसी नीचाई पर खुद बैठे हैं, सिंहासन ऊंचा, और लगातार देखते हैं, आंख बंद करते हैं, फिर बात करते हैं। भगवान से बात करनी चाहिए ध्यान में। हम बोलें, उनके बोलने की प्रतीक्षा मत करो, बोलते जाओ बोलते जाओ, कभी तो बोलेगा लाला। इंतजार करो, विश्वास रखो, विश्वास रखोगे तो बोलेगा जरूर। आप अपना विश्वास मत बिगड़ने देना, प्रतीक्षा करो कब बोलेगा। तुम बोलते जाओ। तुम जैसे छोटे बच्चों को सिखा देते हो बोलते बोलते, ऐसे लाला को भी सिखा दोगे, उसको बोलना आ जाएगा। आप अपने भाव के अनुसार प्रभु से बात करते रहो, खिलाते रहो, उनको सुख देते रहो। सुलाओ तो चरण भी दबाओ, श्री विग्रह है तब भी चरण दबा सकते हो, ध्यान में तो दबाना ही है। और सीजन के अनुसार सारी सुविधाएं सुख की सुव्यवस्था सेवा की करनी चाहिए। स्नान ठंड के टाइम में न करा के गर्म पानी से मुंह पोंछ लो, हाथ पैर उनके धो पोंछ दो, केवल वस्त्र बदल दो, उतना ही बहुत। सीजन के अनुसार ही स्नान भी कराना चाहिए। जैसे गर्मी में दही का स्नान करा लो, जाड़े में तो बस गर्म पानी से मुंह पोंछ के तुरंत कपड़ा बदल देना। मैं उदाहरण के रूप में आपको बता रहा हूँ। तो ये जो ध्यान है इसकी कोई सीमा नहीं है कि कैसे कैसे करना। आपके मन के अनुकूल सेवा होनी चाहिए। मन आपका संतुष्ट हो जाए कि हाँ मैंने सेवा सही की है, तो ये जो कुछ गलती भी होगी तो भगवान उसको गलती नहीं मानेंगे, उसको सही मान लेंगे। आपका ही मन यदि कहेगा नहीं ये सेवा सही नहीं, गलत हुआ है, तो फिर वह पूर्णता नहीं होगी। आप अपने मन को एकदम संतुष्ट करिए, इतनी सेवा भाव से करिए ध्यान में कि वो खुश हो जाएं, मन आपका खुश हो जाए, हाँ आज तो ठाकुर जी को खूब सुख मिला। आपको अनुभव भी होने लग जाएगा। यदि आपकी प्रेम वाली बात जो प्रीति है वो बढ़ती गई बढ़ती गई तो भगवान आपको स्वप्न में बताएंगे, ये पहनाओ, ये भोग लगाओ, ये चीज़ लाओ मेरे लिए, या ध्यान में बताएंगे, या बोलकर भी बता सकते हैं, या प्रकट होके भी बता सकते हैं, या किसी संत के मुख से बोल सकते हैं, गुरु के मुख से बोल सकते हैं। भक्तों, कई लोग गुरु के अंदर अपने भगवान को देखकर उनका ध्यान करते हैं। कई लोग तो गुरु का ध्यान पहले कर लेते हैं, बाद में भगवान का ध्यान करते हैं। शुरू में गुरु जी का ध्यान, बाद में भगवान का ध्यान। और कई तो ऐसे भक्त होते हैं जो अपने ठाकुर जी को ही गुरुदेव के अंदर देखते हैं और गुरुदेव के अंदर उनको देख करके उनका ध्यान करते रहते हैं, उनकी सेवा करते रहते हैं। और उसमें उनको इतना सुख मिलता है, इतना सुख मिलता है कि गुरुदेव की भी सेवा हो जाती है, भगवान की भी सेवा हो जाती है और आनंद ही आनंद, आनंद ही आनंद। भक्तों, ध्यान की कोई सीमा नहीं है, जैसे प्रेम की सीमा नहीं है। आप जब करोगे तो आप खुद धीरे धीरे मार्ग और प्राप्त करते जाओगे, आगे बढ़ते जाओगे। सेवा आपकी आपके ध्यान में चार चांद लगा देगी। आप रात को जब सो तो अपने ठाकुर जी के श्री विग्रह को छाती से चिपका के भी सो सकते हो, अपने भाव के अनुसार प्रिया प्रीतम में चिपका सकते हो। और नहीं तो बगल में सिंहासन उनका, उन पर लिटा करके उनके पास मस्तक अपना रख के लेट जाओ। अपने सुबह जगने पर उनको तुरंत नहीं जगाओ, नहा धो करके तैयार हो जाओ, उनके लिए कुछ भोग तैयार कर लो, मानसिक या प्रत्यक्ष, तब उनको जगा करके उनको भोग खिलाओ, फिर उसके बाद आरती करो। तो ये मैंने कुछ नमूना के रूप में आपको बताया। आप थोड़ा विचरण करने जाएं, घूमने जाएं, हवा वायुमंडल और मौसम सही हो तो उनको घुमाने के लिए भी ले जाओ। और भक्तों, ये भी ध्यान करना पड़ेगा आपको कि ऐसी चीज़ों से बचना होगा जो ध्यान में बहुत हानिकारक। जैसे आपने कुत्ता पाल लिया, अब कुत्ते की आप सेवा करोगे, कुत्ता लेकर टहलाओगे तो भगवान की सेवा आपकी नहीं हो पाएगी। बार बार मन ध्यान कुत्ते में जाएगा। इसलिए आपको ऐसी कुसंगत की चीज़ों से बचना पड़ेगा। मैंने केवल एक रूपरेखा सी हल्का जैसा मैप समझो, नक्शा वो बताया आपको। आप इसमें चलेंगे तो आपकी प्रगति इतनी होगी कि जितना मैंने बताया उससे बहुत ज़्यादा। किसी ने पूछा था ध्यान करने के विषय में, तो ये सिंहासन पर बैठाने के आसन पर और अपने बिस्तर पर अपने छाती चिपकाने के सब तो मैंने बताया ही, लेकिन अंदर के ध्यान में जो होता है, अंदर भी आप सिंहासन रख सकते हो, अंदर ही आसन लगा सकते हो, अंदर भगवान का बिस्तर लगा सकते हो। और इन सब के अलावा भगवान को एक सुंदर सा हृदय के अंदर कमल है, वो नीचे की तरफ खुला हुआ, घुमा के उसको ऊपर वो मुंह कर लो, पंखुड़ी खिल गई, उसके बीच की गद्दी पर उसको कर्णिका कहते हैं, उस पर अपने बाल राम को या बाल कृष्ण को बैठा कर फिर उनसे बात करो, सेवा करो। ऐसा भी कर सकते हैं, सिंहासन पर भी बैठा सकते हैं, आपको जैसा अच्छा लगे। गोद में उनको ले करके आप वृंदावन परिक्रमा भी कर सकते हैं और अपने आवास में भी घुमा फिरा सकते हैं। बहुत प्रकार की सेवाएं होती हैं, बहुत प्रकार का सुख दिया जाता है भगवान को अपने। उनको सुख देना हमारे जीवन का अभीष्ट है। तो ये तो मैंने थोड़ा सा ध्यान का जैसे परिचय सा आपको दिया है। इस तरीके से आप करेंगे कि कौन से समय में क्या कर रहे होंगे हमारे प्रभु, उसी हिसाब से हम सेवा करें। कौन सा इस समय सीजन उसके हिसाब से, और समय जैसे रात में विश्राम कराना, दिन में खाना, उनको भोग पदार्थ खिलाना और चरण सेवा भी करना, उनके इत्र लगाना। इत्र गंदा वाला इत्र, शराब जिसमें होती है ना, अल्कोहल, वो भगवान को नहीं लगाना चाहिए। वो लगाना हो तो पर्दे पर लगाओ, उनके शरीर में या कपड़े पर नहीं। शुद्ध इत्र हो तो लगा सकते हो शरीर में उनके, वो भी बहुत कम लगाना चाहिए। तो पदार्थ अच्छे से अच्छे, पवित्र से पवित्र, शुद्ध से शुद्ध उनको भोग में अर्पण करना चाहिए। जल पवित्र होना चाहिए, अशुद्ध जल नहीं, दूषित जल नहीं प्रयोग करना चाहिए। तो ये बातें मैंने जो अभी मुझे याद आई वो आपको सुनाया मैंने, और भी आपको अपने आप सब ज्ञान होता जाएगा। आगे आप फिर भी पूछ सकते हैं। अभी किसी ने प्रश्न किया था इसलिए बात बताई गई। श्री राधे राधे, जय श्री राधे राधे।